सही कर लिया। और उपपंजीयक का ये कहना है कि सचिन ने ही आकर उसमें हस्ताक्षर किए, अंगूठा लगाए, तो केस तो बिल्कुल कुछ बनता ही नहीं है माय लॉर्ड किसी तरह से। इसमें चालान पेश हो गया माय लॉर्ड, और वो जो वेरिफिकेशन का आपने कहा था वो वेरिफिकेशन नहीं आया कि फरियादी के ही थंब इंप्रेशन उसमें है, यानी फरियादी ने झूठी एफआईआर करी और उपपंजीयक के जो बयान आए हैं, उपपंजीयक का ये बयान आया 161 का कि फरियादी आया, उसने अंगूठा लगाया, दस्तखत किए, मैंने तस्दीक किया।
हाँ।
फर्जी एक पावर ऑफ अटॉर्नी का केस है माय लॉर्ड, जबकि ये जो रिपोर्ट आई है, ये रिपोर्ट आ गई है इनके पास वेरिफिकेशन की 23 जनवरी 2024 को कि फरियादी के ही अंगूठा निशानी है उसमें, और उसके बाद हमको गिरफ्तार कर रहे हैं ये 15/4 अप्रैल में, जबकि ये पता है कि फरियादी के अंगूठा निशान है, वही ओरिजिनल आदमी है। वो पंजीयक का भी आ गया है कि हाँ साहब वो आया था फरियादी, फरियादी ने अंगूठा निशानी लगाया और हमने जो है पावर ऑफ अटॉर्नी तस्दीक कर दी।
ये व्हाट इज दिस ऑर्डर? चौबीस छः का ऑर्डर क्या है?
चौबीस छः
कैसी इसी बेल एप्लीकेशन में चौबीस छः को लगी थी, क्या ऑर्डर हुआ?
List before appropriate bench.
नहीं है।
नहीं नहीं वो आपके यहाँ आना था माय लॉर्ड, क्योंकि एक को एक्यूज की आपने खारिज करी थी माय लॉर्ड इसमें, इसलिए आपके यहाँ आना थी। एक को एक्यूज की आपकी खारिज हुई है my lord, service provider जो था उसकी खारिज की थी, इसलिए my lord.
The service provider who is alleged to have executed the fake power of attorney.
अब तो सब खत्म हो गया जब उपपंजीयक का बयान आ गया कि वो वही आदमी था और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट ने बोल दिया कि ये सचिन ठाकुर के ही थंब इंप्रेशन है और दस्तखत हैं, वो तो पूरा का पूरा केस ही खत्म है my lord.
अनुबंध पत्र निष्पादित सर पाँच
My lord ये इसका कोई मतलब नहीं क्योंकि फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट की रिपोर्ट आ गई है कि वो जी my Lord
मेरे को अपनी बहस कर लगी। पाँच करोड़ सत्तर लाख की हुई थी सर। इसमें शर्त रखी गई थी कि ये भूमि विक्रय करेंगे, ये हमारे हस्ताक्षर से करेंगे। तो इन्होंने चौवालीस विक्रय पत्र तो इनके इनके हस्ताक्षर से किए। उसके बाद इन्होंने एक पावर ऑफ अटर्नी बनाई। पावर ऑफ अटर्नी बनाने के बाद सर ये गंगा प्रसाद कुशवाहा के नाम पे सर इन्होंने पावर ऑफ अटर्नी बनाई और उसको देखे सर टोटल नब्बे सेल डीड की गई, कई लोगों को बेचा इन्होंने प्लाट। और जो पावर ऑफ अटर्नी बनाई है सर, पावर ऑफ अटर्नी में देखेंगे जो उसका हेक्टेयर दिया है zero point zero one zero,
एक हजार स्क्वायर फीट
यस।
और जो जो इनका रकबा सर पूरा टू पॉइंट फोर नाइन का।
हम्म।
और उसके बाद जो जब और स्टेटमेंट दिए इसके हुए सर, ये वो पंजीयक से पूछा गया और उसके जो पावर ऑफ अटर्नी बनाई थी सर जो है, तो अहमद की फोटो लगी है सर, अहमद नाम की लड़की की फोटो लगी है, जिसमें उसने ये वो पंजीयक ने से वेरीफाई करवाया तो उसमें उन्होंने ये बताया कि ये अहमद की ही फोटो है।
हम्म।
सचिन ठाकुर वैध है।
ये
ये जो फोटो लगी है सर, ये इनकी लगी हुई है सर।
हम्म।
और जो अकाउंट जितना भी अमाउंट है जो नब्बे प्लाट का है, इन्हीं के अकाउंट में पूरा पैसा आया है, ये भी लगा हुआ पूरा दस्तावेज।
हम्म।
ये
ये ये उपपंजीयक का स्टेटमेंट है माय लॉर्ड, जिसको इन्होंने पढ़ा। उपपंजीयक ये कह रहा है कि फोटो गलत हो गई थी, फोटो सही कर दिया और और सचिन के ही मैं पढ़ देता हूँ उसको, उपपंजीयक का 161 my Lord.
हम्म।
सबसे पहले मैं my Lord जो थंब इंप्रेशन की रिपोर्ट आई है इनके पास होगी, रिपोर्ट आई थंब इंप्रेशन की
किसके थंब किसके थंब इंप्रेशन की?
नहीं मेरे पास नहीं आएगी।
चौबीस एक दो हजार चौबीस, तेईस एक दो हजार चौबीस को थंब इंप्रेशन की रिपोर्ट आ रही है my Lord. उसमें वो कह रहा है निष्कर्ष अतः मेरा निश्चित मत है कि विवादित अंगूठा चिन्ह अंकित क्यू वन एवं आदर्श अंगूठा चिन्ह दोनों एक ही व्यक्ति के एक ही हाथ के अंगूठा चिन्ह है, अर्थात संदेही सचिन ठाकुर पिता लखन सिंह ठाकुर के बाएं हाथ के अंगूठा चिन्ह है, वो कह रहा है। अब इसके बाद जो उपपंजीयक है, यानी यहाँ तो ये स्पष्ट हो गया कि अंगूठा चिन्ह सचिन का ही था, किसका, फरियादी का। अब उपपंजीयक का बयान मैं पढ़ देता हूं my Lord. ये उपपंजीयक का बयान हुआ है 2 मार्च 2024 को हमारे गिरफ्तार होने के पहले।
हम्म।
कौसर जहां, जिसको इन्होंने पार्टी नहीं बनाया था, पूरा एलिगेशन उसी के ऊपर है कि उसने फर्जी काम किया। मैं लिखाए पते पर सपरिवार रहती हूं तथा जिला उपपंजीयक में जो प्रक्रिया मुख्तारनामा पंजीयन के समय की गई वही प्रक्रिया विक्रय पत्रों के पंजीयन के समय मेरे द्वारा।
ये मुख्तियारनामे की तारीख क्या है?
जी my Lord, मुख्तियारनामे की तारीख है बाईस तीन दो हजार अठारह।
मुख्तियारनामे की तारीख क्या है? बाईस तीन अठारह।
दो जी जी my Lord,
ये किसके फेवर में था आपके?
ये गंगाराम के फेवर में था और फरियादी नहीं किया है।
हाँ फिर?
अब गंगाराम के फेवर में किया इसने इसलिए किया कि मैं बार बार नहीं आऊंगा तो मैं एक बार मुख्तियारनामा लिख देता हूं।
हाँ।
अब मान लो इसमें बात यह है कि एक हजार स्क्वायर फीट का मुख्तियारनामा हो रहा है और चालीस रजिस्ट्रियां हो रही हैं।
हम्म।
ये सचिन की पूरी प्लानिंग थी पहले से। उसमें गलती क्या हो गई कि फोटो जो है सचिन की जगह गवाह की आ गई थी, जिस फोटो को बाद में उपपंजीयक ने सही कर लिया। और उपपंजीयक का ये कहना है कि सचिन ने ही आकर उसमें हस्ताक्षर किए, अंगूठा लगाए, तो केस तो बिल्कुल कुछ बनता ही नहीं है my Lord किसी तरह से।
हाँ।
यानी इनको पुलिस को पहले से ही पता था, अंगूठा निशानी वाले का जनवरी में रिपोर्ट आ गई थी कि ये सचिन के अंगूठा निशानी है। उसके बाद उपपंजीयक के बयान होते हैं, वो बोलती है कि हाँ सारा काम सही है, सचिन ने आकर ही उसमें अंगूठा निशानी लगाए, दस्तखत किए, और उसके बाद हमको गिरफ्तार किया जाता अप्रैल में, और आज तक इनके पास जो है वेरिफिकेशन की रिपोर्ट नहीं आई my Lord.
ये आप ये आपने सूट फाइल किया है?
सूट भी फाइल किया हमने, सिविल सूट भी,
सू, सूट के मेमो प्लेंट में बताइए कहाँ लिखा मुख्तियारनामे के बारे में?
बट अब तो वो इररेलेवेंट है जब वो रिपोर्ट ही आ गई है।
रेलेवेंट नहीं मगर ये टू थाउजेंड टू
नहीं नहीं, वो वो तो वही आ गया ना कि ये जो आ, आ, हस्ताक्षर है, अंगूठा निशानी है, ये सचिन के ही है, और डिस्प्यूट यही है कि सचिन
ये आपने ट्वेंटी थ्री में सूट फाइल किया 2018 का मुख्तारनामा है उसके संबंध में एवरमेंट कहाँ की है प्लेंट में यही पूछ रहे हैं आपसे।
जी my lord, ji my lord, ji my lord, ji my
बाद में वो रेलेवेंट रह गया रेलेवेंट रह गया वो बात की बात है। प्लेंट में बताइए कहाँ लिखा है। For the beauty applicant prays for time to verify as to why there are.
Lord.
कहाँ लिखा?
में my Lord.
चार पढ़िए।
यह है कि प्रतिवादी गण की नीयत में खोट आ जाने गणों ने गंगाराम
C S number two eighty four.
284 का my Lord.
अब सिविल सूट नंबर तीन सौ तीस।
ये जी my Lord,
तीन सौ तीस में से बताइए कहाँ एवरमेंट, क्योंकि ये तीन जिसमें आपने पावर पावर अटॉर्नी दो हजार अठारह में एग्जीक्यूट हुई, उसका हवाला कहाँ दिया है?
जी my Lord.